हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे इंडियन एविडेंस एक्ट के अंदर Direct एविडेंस के बारे में, hearsay एविडेंस के बारे में, circumstantial एविडेंस के बारे में, substantive एविडेंस के बारे में और corroborative एविडेंस के बारे में। सबसे पहले हम लोग इनके बारे में जानेंगे, इनके मतलब के बारे में जानेंगे, उसके बाद हम लोग प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के मदद से इनको और अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। अब वीडियो को शुरू करने से पहले एक चीज हम आपको और बताना चाहेंगे। अब आप भी घर में बैठ के Judicial Services की प्रिपरेशन शुरू कर सकते हैं हमारे मेंबरशिप के प्लान के साथ। हमारे मेंबरशिप के प्लान की और डिटेल्स जानने के लिए इस दिए गए हुए नंबर पे आप WhatsApp के जरिए संपर्क कर सकते हैं या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे एक लिंक दिया गया है, आप वहां पे जाके और मेंबरशिप के प्लान की डिटेल्स ले सकते हैं। देखिए, अब सबसे पहले आता है Direct एविडेंस। Direct एविडेंस का मतलब यह होता है कि जब कोई विटनेस कोर्ट के अंदर आता है गवाही देने के लिए, तो जो वो गवाही देने जा रहा है, जिस चीज के बारे में वो बताने जा रहा है कोर्ट में, उसको उसने खुद ही देखा हो, खुद ही सुना हो या किसी और अपने सेंस से उसको परसीव किया हो, टच करके, सूंघ के, स्मेल करके। जैसे फॉर एग्जाम्पल, आपने ए को चाकू से बी को जान से मारते हुए देखा है, तो अगर आप कोर्ट के अंदर अपीयर होते हैं एज अ विटनेस, ऐसा गवाह, तो अगर आप कोर्ट में जाके ये बोलते हैं कि मैंने ए को चाकू से बी को जान से मारते हुए देखा है, तो जो आप गवाही दे रहे हैं कोर्ट के अंदर ये प्योरली Direct है और ये एक substantive एविडेंस है। ये प्योरली Direct है सेक्शन 60 के पार्ट 1। अब इसके बाद आता है hearsay एविडेंस। Hearsay एविडेंस मतलब कि सुनी सुनाई बात, अफवाह। तो अगर मान लीजिए कि कोई इंसान ने किसी भी घटना को, ऑफेंस को Direct होते हुए नहीं देखा है, ना अपनी आंखों से देखा है, ना कानों से सुना है, किसी और इंसान ने उसको बताया है कि ऐसी कोई घटना हुई है, तो ये क्या है? ये hearsay एविडेंस है। तो as a general rule court के अंदर ये एडमिसिबल नहीं है, मान्य नहीं है अंडर सेक्शन 60, क्योंकि सेक्शन 60 साफ तौर पे ये कहता है कि जो एविडेंस होगा, जो ओरल एविडेंस होगा, वो Direct होना चाहिए। आपने अपनी आंखों से देखा हो, कानों से सुना हो, या आपने किसी और सेंस से परसीव किया हो, टेस्ट करके, टच करके या स्मेल करके। जैसे फॉर एग्जाम्पल, आपने ए को बी को चाकू से मारते हुए नहीं देखा, लेकिन सी जो है आपसे ये कहता है कि मैंने ए को बी को मारते हुए देखा है। तो अगर आप कोर्ट में आके ये बोलते हैं कि मुझे सी ने बताया है कि ए ने बी को चाकू से मारा है, तो आपकी जो गवाही है ये असल में hearsay है, तो एज अ जनरल रूल ये एडमिसिबल नहीं है। हालांकि इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं, लेकिन as a general rule hearsay evidence जो है ये एडमिसिबल नहीं होता है। अब इसके बाद आता है circumstantial एविडेंस। Circumstantial एविडेंसेस वो एविडेंसेस होते हैं कि जहां पे विटनेस ने Direct ऑफेंस होते हुए Direct घटना को नहीं देखा है, बल्कि उसने सर्कमस्टांसेस को विटनेस किया है, सर्कमस्टांसेस परिस्थितियों को देखा है जो अक्यूज्ड को उस ऑफेंस से कनेक्ट करती है। जैसे फॉर एग्जांपल, आपने ए को बी को चाकू से मारते हुए नहीं देखा, लेकिन आपने बी को चिल्लाते हुए सुना कि ए उसको मार रहा है। उसी तरीके से आपने ए को खून लगे हुए चाकू और खून लगे हुए कपड़े के साथ भागते हुए देखा है। आपने Direct ए को बी को मारते हुए नहीं देखा, लेकिन आपने सर्कमस्टांसेस देखे हैं कि ए जो है खून लगे हुए चाकू, खून लगे हुए कपड़े के साथ भाग रहा था। आपने ए को देखा कि खून लगे हुए चाकू और खून लगे हुए कपड़े को पानी में बैठ के धो रहा था। तो यहाँ पे जो विटनेस अपनी गवाही देगा वो Direct है, क्योंकि उसने अपनी आँखों से डायरेक्टली देखा है अक्यूज को कि अक्यूज जो है भाग रहा है। उसने अक्यूज को देखा कि वो पानी में अपने कपड़े और चाकू को धो रहा है। तो सेक्शन 60 के अंदर जो पार्ट वन है, वहाँ पे जो इंसान अपनी गवाही दे रहा है, जो गवाह अपीयर होकर अपनी गवाही दे रहा है, वो Direct है, लेकिन वो क्या बता रहा है? सर्कमस्टांसेस बता रहा है, circumstantial evidences पेश कर रहा है। अब इसके बाद आता है substantive एविडेंस। Substantive evidences वो एविडेंसेस होते हैं जो खुद में ही कैपेबल होते हैं प्रूफ करने के लिए जिन चीजों के लिए उनको दिया जा रहा है। Substantive एविडेंस को किसी कोरोबरेशन की जरूरत नहीं होती है। ये substantive एविडेंस को इंडियन एविडेंस एक्ट के अंदर कहीं पे भी डिफाइन नहीं किया गया है, क्योंकि कुछ जगह पे ये कहा गया है इंडियन एविडेंस एक्ट के अंदर कि कुछ सबूतों को कोरोबरेशन की जरूरत है। तो इससे हमें यह पता चलता है कि कुछ एविडेंसेस जो होते हैं वो substantive होते हैं और कुछ कोरोबरेटिव। जैसे for example Indian evidence act के अंदर 114 के इलस्ट्रेशन बी के अंदर बोला गया है कोरोबोरेशन करने के लिए। तो इससे हमें पता चलता है कि कुछ एविडेंसेस substantive होते हैं और कुछ कोरोबोरेटिव होते हैं। अब हम लोग इसको भी समझते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने ए को बी को चाकू से मारते हुए देखा, यानी आपने ए को चाकू से बी को जान से मारते हुए देखा, आप कोर्ट में अपीयर हुए, आपने अपनी गवाही दी, कोर्ट ने आपका एविडेंस रिकॉर्ड किया, तो ये क्या है? ये एक substantive एविडेंस है। लेकिन उसी चाकू को एक एक्सपर्ट ने एग्जामिन किया और एग्जामिन करने के बाद यह बताया कि जो जख्म बी को लगा है वो मुमकिन है कि इसी चाकू से हो सकता है दिया गया हो। तो अब यहाँ पे जो एक्सपर्ट ने अपनी ओपिनियन दिया कि इसी चाकू से हो सकता है दिया गया हो, काफी हद तक मुमकिन है, तो इसकी जो ओपिनियन थी ये खुद में कैपेबल नहीं है कि जिस चीज के लिए दी जा रही है वो उसको एस्टैब्लिश कर दे। तो ये किस नेचर की है? ये कोरोबोरेटिव है। ये उस substantive एविडेंस को कोरोबोरेट करेगी या जो दूसरे सबूत हैं उनको कोरोबोरेट करेगी, उनको सपोर्ट करेगी, उसी को बोलते हैं corroborative एविडेंस। अब इसके बाद आता है corroborative एविडेंस। Corroborative एविडेंस का मतलब होता है कि वो एविडेंस जो मेन एविडेंस को सपोर्ट करे, जैसे corroborative एविडेंस जो substantive एविडेंस को सपोर्ट करे, जिसका भी हम लोगों ने एक एग्जाम्पल लिया था कि जो एक्सपर्ट की ओपिनियन है, मान लीजिए कि जो एक्सपर्ट अपनी ओपिनियन देता है, जो चाकू वाला हम लोगों ने एग्जाम्पल लिया था कि जो उसकी ओपिनियन थी चाकू को लेके, वो जो मेन एविडेंस दिया गया है कि ए ने बी को मारा है, ये उसको सपोर्ट कर रही, कोरोबरेट कर रही है, पर ये substantive पीस ऑफ एविडेंस नहीं है। आइए कुछ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल की मदद से हम लोग इन चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए एक केस में ए को चार्ज किया गया है बी के मर्डर के लिए कि ए ने बी को चाकू भोंक के मार डाला, तो ए को चार्ज किया गया है बी के मर्डर के लिए। प्रोसिक्यूशन ने, अभियोजन पक्ष ने छह गवाहों को बुलाया है। अक्यूज्ड की गिल्ट को साबित करने के लिए अभियोजन पक्ष ने छह गवाहों को बुलाया, C, D, E, F, G, H. C आता है कोर्ट के अंदर एज अ गवाह। सी कोर्ट में आके ये कहता है कि उसने अपनी आंखों से ए को बी को चाकू से मारते हुए देखा है। तो यहां पे सी ने जो आके अपनी गवाही दी, जो सी की टेस्टिमनी है, ये क्या है? ये एक direct एविडेंस है, जैसा सेक्शन 66 के पार्ट ए में बोला गया है। पार्ट ए में जो बोला गया है ये direct एविडेंस है, क्योंकि सी ने इस घटना को अपनी आंखों से होते हुए देखा है, ये प्योरली direct है और इसके साथ साथ ये substantive भी है। अब उसके बाद प्रोसिक्यूशन ने डी को बुलाया। डी ने यह कहा कि मैंने ए को बी को मारते हुए तो नहीं देखा है, लेकिन मैंने बी को चिल्लाते हुए सुना है ए का नाम कि ए मुझे मार रहा है। अब डी ने जो ये बात बताई है ये भी इसने अपने कानों से सुनी है, सेक्शन 60 का सेकेंड पार्ट, कि अगर आपने कोई चीज सुनी हो तो भी आपको इसकी फर्स्ट हैंड नॉलेज है, आप कोर्ट में आके इसको बता सकते हैं, ये direct एविडेंस है। तो डी ने जो ये बात बताई ये क्या है? ये भी direct एविडेंस है। लेकिन जो डी ने ये बात बताई है ये circumstantial है, ये circumstantial है। अब यहां पे थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो गए होंगे कि ये जो मैं बात बता रहा हूं कि ये direct है, circumstantial भी है, तो direct एविडेंस अगर कोई है तो वो circumstantial कैसे हो सकता है? देखिए, इंडियन एविडेंस एक्ट के अंदर direct एविडेंस को हम लोग दो चीजों के साथ मिला के पढ़ सकते हैं, direct और hearsay, direct और circumstantial. Direct और hearsay के सेंस में ही सेक्शन 60 के अंदर जो बातें कही गई हैं वो direct और hearsay के ही कॉन्टेक्स्ट में कही गई हैं। तो दो तरह से direct का इस्तेमाल होता है, direct और hearsay, direct और circumstantial. Direct और hearsay, direct और circumstantial में फर्क यह होता है कि जब कोई गवाह कोर्ट के अंदर अपीयर होता है, पहले वो चीज ये बताए वो कि किसने देखा ऑफेंस होते हुए, तो अगर मैं कहूँ मैंने देखा, तो अब अगर मैं कोर्ट के अंदर आऊँगा तो यहाँ पे जो मैं एविडेंस दूँगा कि मैंने देखा, ये direct एविडेंस होता है। मतलब कि किसने देखा, सबसे पहली चीज, क्योंकि सेक्शन 60 कह रहा है कि जिसको, जिसको direct नॉलेज है, मतलब जिसने डायरेक्टली देखा है घटना को, सुना है, वही कोर्ट में आके एज अ गवाह गवाही दे सकता है। तो किसने देखा है, मैंने देखा है, तो मैं कोर्ट में अपीयर हूंगा, तो मैं direct एविडेंस दे रहा हूं। किस सेंस में कि वो direct है कि hearsay. अगर मैं ये कहूँ कोर्ट में आके कि मैंने, सी ने मुझे ये बताया है कि ए ने बी को मारा है, तो ये जो मैं एविडेंस दे रहा हूँ ये hearsay है। तो direct एविडेंस को direct और hearsay के साथ भी पढ़ा जाता है, direct और circumstantial के कॉन्टेक्स्ट में भी पढ़ा जाता है। दोनों में फर्क ये होता है कि direct और hearsay ये बताता है कि जो एविडेंस मैं दे रहा हूँ मैंने डायरेक्टली देखा है या सुना है, वो direct और hearsay हो गया। अब जो मैं एविडेंस दे रहा हूँ वो किस नेचर का है, direct घटना को होते हुए देखा है कि सर्कमस्टांसेस को देखा है। तो यानी ओरल एविडेंस जो है वो direct घटना को भी लेके हो सकता है कि ऑफेंस होते हुए direct देखा है, या सर्कमस्टांसेस को देखा है, ऑफेंस को नहीं देखा है, सर्कमस्टांसेस को देखा है। तो यहाँ पे डी ने जो एविडेंस दिया वो तो direct एविडेंस दिया, किस सेंस में कि ये direct है कि hearsay है, नहीं hearsay नहीं है, इसने direct अपनी कानों से सुना है। क्या सुना है कि बी चिल्ला रहा था ए का नाम कि ए मुझे मार रहा है, तो उस सेंस में इसने अपने कानों से सुना, यानी ये direct एविडेंस है, hearsay नहीं है। लेकिन क्योंकि इसने direct होते हुए नहीं देखा है कि ए बी को मार रहा है, तो ये उस सेंस में कि ये direct है कि circumstantial है, तो ये circumstantial है। और ये जो डी का एविडेंस हो जाएगा ये रिलेवेंट हो जाएगा। अगर हम लोग देखेंगे कि सेक्शन 60, सेक्शन 60 के पार्ट 2 में, उसके साथ साथ रेस गेस्टाई सेक्शन 6 के अंदर ये रिलेवेंट हो जाएगा। ठीक है, ये हमने लिख दिया है। तो ये दो गवाह हो गए। फिर तीसरा गवाह जो ई है, ये कोर्ट में ये बताता है, आके गवाही देता है कि मैंने ए को बी को जान से मारते हुए नहीं देखा है, लेकिन मैंने ए को खून लगे हुए कपड़े, खून लगे हुए चाकू के साथ भागते हुए देखा है। अब जब ई जो है कोर्ट के अंदर ये गवाही देता है तो ई ने ए को अपनी आँखों से देखा है, तो इसका मतलब ये क्या दे रहा है, direct एविडेंस दे रहा है। किस सेंस में, ये direct है कि hearsay है। तो सेक्शन 60 के अंदर पार्ट 1 उसने अपनी आँखों से ए को भागते हुए देखा है, तो ये क्या दे रहा है, direct एविडेंस दे रहा है कि उसने ए को खून लगे हुए चाकू, खून लगे हुए कपड़ों के साथ भागते हुए देखा है। तो ये एक direct एविडेंस दे रहा है, लेकिन किस नेचर का एविडेंस दे रहा है, जिस नेचर का एविडेंस दे रहा है वो असल में circumstantial है।
क्योंकि उसने Direct ए को बी को मारते हुए थोड़ी ना देखा है। अब जो ये एविडेंस दे रहा है, ये इंडियन एविडेंस एक्ट के किस सेक्शन में रिलेवेंट होगा? खून लगा हुआ कपड़ा या खून लगा हुआ चाकू, ये क्या बता रहा है? इफेक्ट, फैक्ट्स इन इशू का इफेक्ट। इफेक्ट क्या है कि चाकू मारा होगा तभी खून लगा हुआ है। Section 7 Indian evidence act के अंदर रिलेवेंट हो जाएगा, सेक्शन 7 के अंदर रिलेवेंट हो जाएगा इंडियन एविडेंस एक्ट के। उसके साथ साथ अक्यूज को खून लगे हुए चाकू और कपड़े के साथ भागते हुए देखा है, भागते हुए देखा है, यानी ऑफेंस होने के बाद सबसीक्वेंट कंडक्ट सेक्शन 8 के अंदर रिलेवेंट हो जाएगा। तो सी डी ई ये तीन गवाह हुए, गवाह हुए। फिर एफ बताता है कि मैंने ए को ना बी को मारते हुए देखा, ना ए को भागते हुए देखा, मैंने ए को अपना खून लगा हुआ कपड़ा और खून लगे हुए चाकू को धोते हुए देखा है। तो इसने क्या कहा, मैंने देखा है, आंखों से देखा है, मतलब Direct एविडेंस दे रहा है। सेक्शन 60 का पार्ट ए Direct एविडेंस है, लेकिन जो एविडेंस दे रहा है उसका नेचर क्या है, circumstantial है। दे Direct एविडेंस रहा है, लेकिन नेचर क्या है इसका, circumstantial एविडेंस दे रहा है ये। अब जो ये एविडेंस दे रहा है ये भी क्या बता रहा है, ये भी इफेक्ट बता रहा है, सबसीक्वेंट कंडक्ट बता रहा है अक्यूज का कि उसने उसके बाद क्या किया। सेक्शन 7 सेक्शन 8 के अंदर ये भी रिलेवेंट हो जाएगा। फिर जी एक गवाह है, जी एक गवाह जो है वो एक एक्सपर्ट है, उसने चाकू को एग्जामिन किया, मौका वारदात को एग्जामिन किया, जो विक्टिम था उसके जख्म को देखा, देखने के बाद उसने अपनी ये रिपोर्ट लगाई। उसने अपने रिपोर्ट में ये बोला कि जो चाकू ए के पास से बरामद हुआ है, बिल्कुल मुमकिन है कि हो सकता है कि जो जख्म बी को दिया गया है वो उसी चाकू से दिया गया है। ये जी ने एज अ एक्सपर्ट इस बयान को दिया। तो अब ये जो बयान ये दे रहा है, यानी ये जो एक्सपर्ट है, एक्सपर्ट की ये जो ओपिनियन है, ये क्या है, ये भी Direct एविडेंस है। सेक्शन 60 का पार्ट 4 और सेक्शन 45 में एक्सपर्ट की ओपिनियन के बारे में बताया गया। तो ये जो इसकी ओपिनियन है ये भी रिलेवेंट है, एडमिसेबल है, लेकिन ये है तो Direct एविडेंस, लेकिन ये क्या है, ये भी circumstantial है, circumstantial है, लेकिन ये corroborative है, substantive पीस ऑफ एविडेंस नहीं है ये एक्सपर्ट की ओपिनियन, ठीक है। अब उसके बाद एच आया, एच को बुलाया गया है एज अ गवाह। एच ने कहा कि मैंने कुछ भी नहीं देखा, कुछ भी नहीं सुना, मुझे सी ने बताया है मुझे सी ने बताया है कि उसने ए को बी को जान से मारते हुए देखा है। तो जो एच बोल रहा है as a general rule hearsay evidence हो गया ये, क्योंकि इसने खुद तो नहीं देखा है, तो ये क्या हो गया, hearsay एविडेंस हो गया। एज अ जनरल रूल ये एडमिसेबल नहीं है, क्योंकि सेक्शन 60 कहता है कि ओरल एविडेंस जो है हर केस में Direct होना चाहिए। तो ये जो दे रहा है ये क्या बता रहा है, इसका Direct एविडेंस है ही नहीं, ये तो सुनी सुनाई बात बता रहा है। तो सुनी सुनाई बात बता रहा है तो ये क्या दे रहा है, hearsay एविडेंस दे रहा है। Hearsay एविडेंस जो है ये as a general rule admissible नहीं है, हालाँकि इसके कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, लेकिन एज अ जनरल रूल ये जो है कोर्ट के अंदर मान्य नहीं है, एडमिसेबल नहीं है। I hope कि हमारे इस पूरे एग्जाम्पल से आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि Direct एविडेंस क्या होते हैं, hearsay, circumstantial evidences, substantive evidence, corroborative evidence. आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आपके काफी डाउट्स क्लियर हुए होंगे, और अगर अभी तक आपने मुझे Facebook, Instagram और Twitter के ऊपर फॉलो नहीं किया है तो जल्द से जल्द फॉलो कर लीजिए। Instagram पे मेरी आईडी है najeebkhan11, जो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी, और मेरे सारे सोशल मीडिया का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा।